साथियों संसाय तालिस में अंग्रेज भले चले गए लेकिन जनता को गुलाम रखने की मानसिक्ता यही पर कुछ लोगों के जहन में बो करके चले गए यही छोड़ गए थे इसलिए आज हाजी के बाद के वर्षों में देश में ऐसा वर्ग खूप फला फुला जो सत्ता को अपना जन्म जात हक समझता था इन लोगों की बाद्शा ही मानसिक्ता ने देश की जनता को हमेशा अपना गुलाम माना 2014 में इस दबे कुचले शोशीत वंचीत वर्ग ने अपनी आवाज बुलंद की बाद्शा ही मानसिक्ता के लोग इस वर्ग की आवाज सुनने की तो बाद छोड़ दीजे पल पल कुचलते रहते थे इसलिए हमारी सरकार के पहले कारकाल में ही बाद साही मानसिक्ता वाले इन लोगों ने इन सोशीतों वंचीतों दलीतों पिछडों कोई मोका नहीं छोड़ा उनकी मजाब उडाने में हर पल उनकी मजाब उडाते रहे है हमारी योजनाओं को हमारे कारकमों को निम्नस्तर का बताने की होड़ बढ़ा ही है जब मने लाल के लिए से स्वच्च भारत अभियान की चर्चा की गावन को गरीब को मेरी मां पाव बहनों को इज़द कर देना सवच्चाले की सुविदा जैनी की बात जब मैंने की तो यहीं लोग क्या क्या नहीं कहते थे जब मैंने डीजिक लड इंडिया की बात की तो इनों ने अपनी ताकत पूरी ताकत उसे खारीज करने में देश के लोगों में ध्रम पैदा कर रहे हैं निराशा पैदा करने में पुरी शक्ती चौंक दी ये तर्थ दिये जाने वाले और ये कहने लगे देश में बड़ी आवादियर पड़ है अंजान है वो कैसे डिजिटल इंडिया का लाब ले पाएगी साथियों जब हमारा मजाक उड़ाकर ये सफल नहीं हुए तो बादसाही मानसिक्ता वाले इन लोगों की नफरत और ज़्यादा बड़ गई उन्होंने कभी सोचा नहीं था कि दसकों दसक से हिंसा से जूज रहे जम्मु किश्मीर और नौर्थिस्ट में शान्ती का सूरज उगईगा इन्होंने कभी कलपणा भी नहीं की थी कि आर्टिकल 370 कभी इतिहास हो जाएगा जो काम दसकों तक सरकार चलाने वाले नहीं कर सके वो काम भाजपा सरकार कैसे कर रही है यह इने पच्च नहीं रहा है इसलिए नफरत से भरे हुए लोग आज जूट पर जूट जूट पर जूट बोले जा रहे हैं अपने ब्रश्ट कर्मों का खुलासा होते देख यह बेचेन है हतासा से भर गए है इसलिए अब ये लोग इतने हतास इतने नराश हो चुके हैं कि अब एक ही रास्ता उनको दिख रहा है एक ही उपाई दिख रहा है और वो खुल करके कहने लगे हैं मोदी तेरी कब्रखु देगी वो कब्रखोदरी की दमकी देने लगे बादसाही मानसिक्ता वाले इन लोगों को इन पार्टियों को एक बात पता नहीं है आदेश का धरीब देश का सामान्य मान भी देश का युवा देश की माताए बहने बेटिया दलीत पीडित सोशित बंचित आदिवासी हर कोई भाजपा के कमल को खिलाने के लिए भाजपा के कमल की रक्षा कर ले के लिए पुर धाल बन करके खड़ा हुआ है